जबकि भारतीय उप-कप्तान रोहित शर्मा ने महसूस किया कि भारत के 2011 worldcup के नायक yuvraj singh को भारत के लिए एक शानदार करियर के बाद खेल से एक उचित विदाई नहीं मिली है। फैंस को भी लगता है कि युवी को एक बेहतर विदाई मिलनी चाहिए थी। सिंह ने 10 जून को मुंबई में अपने 19 साल पुराने करियर को समाप्त करने की घोषणा की।
उन्हें फेयरवेल मिलना चाहिए था और मैं तो ये चाहता था कि वो इस worldcup में डिज़र्विंग थे, क्योंकि वो इनका लास्ट worldcup भी होता, तो मेरे हिसाब से उन्हें ये worldcup खिलाना चाहिए था। बट कहीं ना कहीं बीसीसीआई का ये जो डिसीज़न है मैं अप्रूव नहीं करूँगा, या मतलब मेरे को अच्छा नहीं लगा उसका। तो yuvraj singh एक बहुत अच्छे प्लेयर हैं, उन्होंने 2007 में भी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिया है अपना, फिर 2011 में भी वो मतलब मैन ऑफ the tournament रहे हैं, तो उन्हें इस worldcup के लिए भी रहना चाहिए था। जैसे सचिन को भी अपना लास्ट worldcup के लिए मिला था मौका, yuvraj singh भी डिज़र्व करते थे, उनको भी मिलना चाहिए था। And I am a Yuvi fan, तो बहुत हर्ट हुआ कि मतलब वो रिटायरमेंट ले रहे हैं। मैं चाहता था कि वो और खेलें, बट एक फैंस के लिए एक बुरी खबर है। बाकी अब ipl में ही देखना पड़ेगा उन्हें।
ऑब्वियसली देना चाहिए ही था, because yuvraj singh को कई लोग लेजेंडरी प्लेयर किसी रीजन से बोलते हैं। Yuvraj Singh is a really good player, but he has something which most of the players lack, which is passion. अगर if you remember 2011 World Cup, the fielding which Yuvraj Singh did even after the condition of cancer was mind blowing. मतलब उनमें पैशन बहुत ज़्यादा है, he loves cricket. तो from that point of view represents our country. तो हमारा भी एक बनता है कि एक अच्छा farewell is must for a person like that with that kind of calibre.
हाँ, वो एक बेटर फेयरवेल डिज़र्व करते हैं क्योंकि 2007 में भी उनका अच्छा, वो अच्छे खेले हैं, अच्छी बैटिंग, फील्डिंग सब अच्छी थी, इसलिए 2007 में जीत सके और 2011 में भी जीत गई worldcup yuvraj singh के बदौलत। बस वही, तो एक अच्छा फेयरवेल डिज़र्व करता है yuvraj singh.
जी बिल्कुल, उनको बेहतर डिज़र्व करते थे। उन्होंने जो अपना जो करियर है वो 2000 से स्टार्ट किया था, सन 2000 में। उसके बाद उन्होंने अंडर 19 worldcup में आने के बाद उसके बाद worldcup भी जीता है, चैंपियंस ट्रॉफी जीता है और worldcup में भी जीता है, जिसमें उसको कैंसर भी था, ऐसा कुछ था ना। कैंसर होते हुए भी उन्होंने अच्छा प्लेयर मतलब इतनी अच्छी तरह से खेला और वैसे भी इंडिया के लिए बहुत अच्छा कुछ किया है। बॉलर भी एक अच्छे थे वो, फील्डर भी अच्छे थी, बाकी बैट्समैन में तो डिजर्व करते हैं बिल्कुल।
बेटर फेयरवेल अगर वो चाहते तो मिल सकता था, अगर थोड़ा सा हिंट भी दे देते हो कि रिटायर हो रहे हैं अब, जैसे कि ipl ख़त्म हुआ, जीत गए, ट्रॉफी के साथ भी थोड़ा कोने में ही खड़े हुए थे, तो किसी को ऐसा हिंट नहीं था। वो कह रहे हैं कि मैंने पहले बहुत पहले से सोच रखा था कि ipl के बाद ले लूँगा।